नमस्कार, capital TV का प्राइम टाइम शो देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। चुनाव का वक्त है और दिल्ली के मुख्यमंत्री जेल से बाहर आने के लिए छटपटा रहे हैं, चुनावी प्रचार करना चाहते हैं और इसीलिए Supreme Court में जाकर गिड़गिड़ा रहे हैं। दरअसल Arvind Kejriwal ने अपनी गिरफ्तारी के खिलाफ Supreme Court में याचिका दायर की हुई है, जिस मामले में आज लंबी सुनवाई हुई और जज साहब ने भी कह दिया कि मामला बहुत लंबा चलेगा, पर Supreme Court Kejriwal की अंतरिम जमानत पर सुनवाई करने के लिए तैयार हो गया है। Supreme Court ने Arvind Kejriwal की अंतरिम जमानत पर दोनों पक्षों को बहस के लिए तैयार होकर मंगलवार यानी 7 मई को आने के लिए कहा है। सुनवाई के दौरान आज Supreme Court ने सीएम केजरीवाल के लिए राहत का संकेत देते हुए कहा कि ये मामला लंबा चलेगा तो हम Arvind Kejriwal को चुनाव प्रचार के लिए अंतरिम जमानत पर विचार करेंगे। Supreme Court की बस इसी टिप्पणी पर अब ये चर्चा हो रही है कि केजरीवाल जेल से बाहर आ जाएंगे, उनको अंतरिम जमानत मिल जाएगी। तो क्या वाकई में केजरीवाल के लिए आने वाला है कोई शुभ समाचार? आज Supreme Court में क्या-क्या हुआ बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief Dr. Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या वाकई में Supreme Court की तरफ से कुछ बड़ा फैसला लिया जाएगा?
देखिए, जज साहब ने तो आशा जगा दी है आम आदमी पार्टी और विपक्ष के लोगों को,
बिल्कुल।
लेकिन जरा इसको समझना जरूरी है। आखिरी सेंटेंस जस्टिस खन्ना का जो था वो ये था कि मैं कुछ मीन नहीं कर सकता, I can go either way. कहां से इसकी चर्चा शुरू हुई? पूरी बहस कल एक दिन पहले पूरे दिन भर, आज भी बहुत ढाई तीन घंटे जो है वो बहस। फिर जज साहब ने अचानक से पूछ डाला कि तो मामला बड़ा लंबा चलेगा, अब ये बताओ चुनाव कब है? बताया गया कि तो अचानक से उन्होंने कहा कि तो फिर मैं चुनाव के लिए, चुनाव प्रचार के लिए हम Interim Bail के बारे में सोच सकते हैं, सो डोंट बी सरप्राइज्ड। तो जैसे ये बात जज साहब ने कही, सरकारी वकील राजू साहब जो हैं वो चौंक गए। उन्होंने कहा कि हुजूर ये क्या है, आपको मालूम नहीं कि आपके इस सेंटेंस का ये आम आदमी पार्टी वाले किस तरह से बयानबाजी करेंगे, आपको इसके बारे में पता नहीं कि क्या-क्या संजय सिंह बाहर बोल रहे हैं। कोर्ट के अंदर बताया गया, बोले भाई अब 7 तारीख को ही सुना जाएगा, but I can go either way, मैं कोई कंक्लूजन में नहीं आ रहा हूं। तो राजू साहब ने कहा कि भाई तो फिर इनको कहिए कि Interim Bail के लिए जो है मूव करे, अब जो 7 को होगा तो 7 को होगा, देखा जाएगा उस दिन बहस में क्या होता है। लेकिन अब फंडामेंटल सवाल 2-3, कि गिरफ्तारी को आपने चैलेंज किया और जज साहब Interim Bail के लिए कह रहे हैं। Interim Bail किस लिए? केस को लेकर के नहीं, चुनाव में प्रचार करने के लिए, कि चुनाव को देखते हुए हम चुनाव तक के लिए Interim Bail, बेल दे सकते हैं।
जी।
तो क्या-क्या शर्तें हो सकती है वो सब आप आकर के बताएँ, तो फिर बहस चलेगी, टक्कर मनु सिंघवी साहब और राजू साहब में फिर से वो टक्कर होगी। लेकिन अनायास ये समझ में आता है कि कोर्ट में आखिर हुआ क्या।
हम्म।
अगर आप इस तरीके से किसी जेल में बंद कैदी को, आरोपी सही, नॉन कन्विक्टेड प्रिजनर को अगर आप चुनाव प्रचार के लिए अनुमति देते हैं तो कैसा प्रेसिडेंट सेट होगा?
जी।
किस तरीके से आप बाकी दूसरे कैदियों को, ड्रेडेड क्रिमिनल्स, बड़े-बड़े रेपिस्ट, बड़े-बड़े घोटालेबाज, उनको फिर आप कैसे मना कर पाओगे? और कैसे हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट, क्योंकि Supreme Court का फैसला वो एक मिसाल बन जाता है। Supreme Court में इस तरह का फैसला होगा, आपको मैं बता दूँ कि तमाम पॉलिटिशियन, उसके वकील लोअर कोर्ट्स में जाएँगे और जाकर के आवेदन डाल देंगे कि my Lord हमारा नेता जो है वो जेल के अंदर में है, उसको प्रचार के लिए आप भेजिए। देखिए Supreme Court में केजरीवाल के लिए किया गया तो हमारे नेता के लिए क्यों नहीं हो? कई सारे नेता जेल के अंदर में हैं। अभी ठीक एक पीआईएल आया था हाई कोर्ट में।
जी।
हाई कोर्ट में पहले तो केजरीवाल के लिए पीआईएल डाला गया कि भाई प्रचार के लिए दिया जाए, उसको मना कर दिया गया। फिर उसने विड्रॉ कर लिया, फिर वो Supreme Court नहीं आया। फिर दूसरा पीआईएल डाला गया केजरीवाल के लिए कि अच्छा ठीक है बाहर नहीं आने देते हैं तो अंदर से ही उसको कहिए कि वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रैलियों को जो है वो कर लेगा। तो दिल्ली हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस मनमोहन ने साफ-साफ कहा कि फिर तो कल दाऊद इब्राहिम भी कहेगा कि भाई हमको दे दो, कल तो तमाम तरह के लोग जो है बिल्कुल कहेगा, क्यों नहीं कहेगा।
जी। हम्म।
अब एक और उसमें मसला आएगा, केजरीवाल तो चुनाव नहीं लड़ रहा, केजरीवाल चुनाव नहीं लड़ रहा और उसको आप Interim Bail देने की बात कर रहे हो, तो कल को टेररिस्ट अंदर है, वो चुनाव लड़ेगा तो उसको कैसे आप डिनाई करोगे? फिर आप उनको कैसे डिनाई करोगे? फिर तो वो कहेंगे कि भाई जो नहीं लड़ रहा है उसके लिए आप ये अनुमति और ये आप इतना रिलैक्सेशन दे रहे हो, हम तो उम्मीदवार हैं भाई, बिना मेरे प्रचार के तो डेमोक्रेसी की तो मौत हो जाएगी। तो ये जो बातें हो रही है, जज साहब क्या फैसला लेंगे नहीं लेंगे वो अलग बात है, लेकिन फिर एक प्रेसिडेंस जो है वो सेट हो जाएगा, एक एग्जाम्पल बन जाएगा, एक नज़ीर हो जाएगा ये फैसला कि अगर आप जेल के अंदर हैं तो जेल के अंदर है तो फिर आप जो है तो फिर यही होगा कि नेताओं के लिए कानून अलग, मुख्यमंत्री के लिए कानून अलग, Arvind Kejriwal के लिए कानून अलग और आम जनता के लिए कानून बिल्कुल अलग हो जाएगा। फिर कल ये भी लोग कहेंगे कि जेल से रह करके आप सजा आपको हो जाती है, आप जो है बाकायदा चुनाव भी लड़ लेते हैं, आप जीत भी जाते हैं, तो कल आप कहेंगे कि भाई अब पार्लियामेंट सेशन जो है वो चल रहा है, हमको जेल से पार्लियामेंट आने की अनुमति दी जाए। भाई इसको कसम खाने के लिए, शपथ लेने के लिए रिहा किया गया, लाया गया तिहाड़ जेल से संजय सिंह को, फिर ऐसे सेशन स्टार्ट होगा तो फिर आप उसको फिर आप कैसे मना करोगे? तो ये किस तरह क्या एक माने मामला आज जो उठा है ये तो समझ के परे है। और सबसे बड़ी चीज, क्या Arvind Kejriwal के वकील ने इसकी मांग की थी क्या? वो तो ये कह रहे हैं कि ये जो गिरफ्तारी है वही इलीगल है, तो let's stick to that. उनसे पहले भी पूछा गया कि भाई बेल क्यों नहीं आपने अप्लाई किया, बेल आप क्यों नहीं बेल की अर्जी डाल रहे हैं? तो मनु सिंघवी साहब ने साफ कहा कि, कि हम लोग को लगता है कि गिरफ्तारी ही गलत है, इसलिए बेल का तो कोई सवाल नहीं उठता है। दूसरा केस अलग दिल्ली हाईकोर्ट में चल रहा है कि जिसमें समन करने के ऊपर सवाल किया गया, मतलब समन गलत है वो अलग केस चल रहा है हाई कोर्ट में, गिरफ्तारी गलत है वो अलग कोर्ट चल, चल रहा है मामला Supreme Court में।
गिरफ्तारी गलत है।
तो ये जो कानूनी दांव पेच है और ये कि पता नहीं ये किस तरह की यही Supreme Court है, यही जजेस हैं जो इस केस को भली भांति जान रहे हैं, इनके ही Supreme Court से ये आदेश आया कि 338 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ है। अब 338 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ है, इसी बेंच ने यह भी कहा कि भाई ये पैसा आम आदमी पार्टी में गया है और आम आदमी पार्टी को आपने आरोपी क्यों नहीं बनाया? तो आम आदमी पार्टी को आरोपी बनाने का सजेशन भी बेंच ही दे रहा है। 338 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ बेंच ही कह रहा है, तो आप ये कैसे कह सकते हो कि आम आदमी का हेड, और ऐसा वैसा हेड नहीं, ऐसा नेशनल कन्वेनर जिसकी इशारे के बगैर आम आदमी पार्टी में पत्ता भी नहीं हिलता, वो उसके लिए जिम्मेदार नहीं है। ये कैसे होगा? तो कई सारी चीजें हैं। ये क्लैरिटी इसलिए जानना जरूरी था। दो तीन चीजें कल अखबार में छपेगा कि ईडी की धुलाई हो गई, ईडी को ये हो गया, ईडी को वो हो गया, केजरीवाल जो है ईमानदार हो गया, केजरीवाल को जो है कि समर्थन में जो है जज आ गए, केजरीवाल निर्दोष है, केजरीवाल ने कुछ नहीं किया, ये घोटाला फर्जी है, केजरीवाल जो है लौटने, क्या कहते हैं भाई, ज-, जेल के ताले टूटेंगे, केजरीवाल छूटेंगे, ये कल से शुरू हो जाएगा। लेकिन थोड़ा धैर्य रखने की आवश्यकता है। सात तारीख को this can go either way, this way और दैट वे. लेकिन बड़ा सवाल यह है कि भाई आप आवेदन तो करोगे ना पहले कि हमको Interim Bail चाहिए, हमको चुनाव प्रचार के लिए जाना है, क्योंकि ये पॉइंट इसलिए उठा क्योंकि अर्जी का सबसे पहला ये है कि भाई आपने जो गिरफ्तार किया ठीक चुनाव के समय किया, तो भाई चुनाव के समय किया तो ये बात तो समझ में पहले से आ रही थी ना केजरीवाल को कि भाई साहब मई से पहले चुनाव होना है, अक्टूबर में पहले समन में ही चले गए होते तो अब तक बाहर निकल गए होते। तो ये तो चित भी मेरी पट भी मेरी और ये कानूनी दांव पेच मनु सिंघवी साहब को आप खड़े कर रहे हो और वहां पे रोज जो है वो जा रहा है, सब मामला हो रहा है, तो देश की जनता भी देख रही है लीगल प्रोसेस किस लिए, किसके लिए क्या है नहीं है, ये भी देखा जा रहा है। और अगर Interim Bail मिलता है तो एक नया अध्याय हिंदुस्तान में जुटेगा इस फैसले से। फिर तमाम क्रिमिनल्स जो हैं वो जेल में रहेंगे और चुनाव के समय बाहर छूट के आ जाएंगे।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो Arvind Kejriwal को शराब घोटाले के मामले में 21 मार्च को गिरफ्तार किया गया था। केजरीवाल निचली अदालतों से राहत नहीं मिलने के बाद Supreme Court में पहुंचे हैं। अब अगली सुनवाई 7 मई को होगी। देखना दिलचस्प होगा कि केजरीवाल पर Supreme Court कितना मेहरबान होता है, पर जो ईडी के पास सबूत है उससे लगता नहीं है कि ईडी शांत बैठेगी। अंतरिम जमानत का विरोध जरूर करेगी। जो भी कोर्ट का फैसला आएगा बताएंगे आपको। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।